तो अगर आपने वीडियो पर क्लिक करी दिया हैं, तो थोड़ा अलर्ट भी हो जाओ, वरना कुछ बाते आपके उपर से जा सकती हैं, तो एक बार तो दोस्त थे, राम और शाम, मुझे और कोई नाम नहीं मिले तो मैंने यही नाम ले लिए सदाबार, राम और शाम, तो राम अगर एक रुपया है, तो कल दो रुपय होगा, बर सु चार रुपय होगा, फिर आठ, फिर सोला, फिर बत्तिस, फिर चोंसट, ऐसे वो डबल होता रहेगा, इकतिर सोय दिन तक, तो राम की मन में तो दस करोड का नाम सुनते ही कम कपी मशने लगी, उसने तुरंती दस करो हो रहा है, और देख रहा है कि एक रुपय में इस दुनिया में क्या-क्या चीज़े मिलती है, हम थोड़ा आगे चलते हैं, पाचवे दिन राम के पास में अभी भी 10 करोड रुपय हैं, और शाम के पास में अभी 512 रुपय, पंद्रवे दिन राम के पास में 10 करोड रुप दस करोड को छोड़के लोग भी उस पर हस रहे थे कि 10 करोड को छोड़कर सब लिए उसने लोगों को थोड़ा इग्णोर किया और सूचा चलो चोड़ अब जो हो गया सो हो गया अब इंतजार कर नेग biggest क्रूद के सब्यूंप पास में अभी भी 10 करोड रुपे हैं और शाम के पास में 5,24,288 रुपे यानि कि राम से अभी भी 9,94,24,712 रुपे कम 25 वे दिन राम के पास में अभी 10 करोड रुपे हैं और शाम के पास में अब 1,66,37,216 रुपे और शाम थोड़ा कुश हो जाता है क्योंकि वो करोड तक तो पहुचा गम से गम लेकिन अभी उसके मन में दाउड था क्यार गहीं गलती तो नहीं कर दी क्योंकि उसके पास राम से अभी भी 9 करोड तरिया से लाग 22,214 रुपे कम थे यानि कि राम के पास में अभी भी शाम के मुकाबले 9 कुना ज़्यादा पेसा है और अब हम आते हैं फाइनल डेट पर यानि 31 विदिन क्या हाल है तो 31 विदिन राम फूट फूट कर रो रहा और शाम ये सोचा है कि न्यू कार कौन से लूँ घर पर 10 करोड खर्च करूँ या फिर 20 करोड और दुनिया में सबसे बेसे जगा कौन से ये गुमने के लिए क्योंकि 31 विदिन राम के पास में अभी भी 10 करोड रुपे हैं और शाम के पास क्या आप सोच सकते हैं कितना हो सकता है विडियो को पोस्ट करो, केलकुलेट करो और कमेंट करके बताओ कर लिया, अब मैं आपको बताता हूँ कि कितना होता है एक अरब 7 करोड 37 लाग 41 यार 824 रुपे 25 विदिन राम के पास में शाम के मकाबले 9 गुना जादा पेसा था दोको यह सब बताने के पीछे मेरा एक ही मकसद था आप सबको कंपाउंडिंग ये पावर से रूबरू कराना क्योंकि कंपाउंडिंग जो होती है, वो लाइप के हर एकस्पेक्ट में काम करती है वो चाहे आपकी habits हो आपकी choice हो या फिर वो पेशा हो आपके द्वारा की गई हर choice आने वाले 10 से 15 सालों में आपकी life में इतना बड़ा impact डाल सकती है जिसके बारे में आप सपने में भी नहीं सोच सकते है आप इस गराप को थोड़ा ध्यान से देखिए इसमें आदे से ज़्यादा time निकल जाएगा लेकिन result जो है वो आपकी उम्मीदों पर बिल्कुल भी घरा नहीं उतरेगा लेकिन एक time के बाद में जो result है वो आपकी उम्मीदों से परे होगा अब सवाल यह आता है कि हमें करना क्या है देखो हर दिन आपके बास में choice होती है कि आप या तो यह करो या फिर यह करो या तो 10 बजे उठो या फिर 5 से 6 बजे के बीच में उठो या तो healthy खाओ या फिर कचरा खाओ social media पर कुछ अच्छा देखो या फिर फाल्टो की जीजे देखते रहो और आपकी आदते भी कुछ इसी तरह से होती है आपकी हर छोटी से छोटी अच्छी और बुरी आदते जो हैं उनका असर आपको अभी नहीं दीखेगा लेकिन जब दीखेगा उसका आप imagine भी नहीं कर सकते अच्छी आदते आपका भोईश्य बना देगी और बुरी आदते आपका भोईश्य बरबाद करतेगी और इतनी बुरी तरीके से करेगी जिसका आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा आप भी कई बार सोचते होंगे कि आप मैं ये कर रहा हूँ, मैं मेडिटेशन कर रहा हूँ लेकिन मुझे result तो मिल नहीं रहा देखो यही तो main है जब result नहीं मिल रहा है तब भी क्या आप TK रहोगे अगर हाँ तो आपको वो growth मिलेगी जिसके बारे में आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा लेकिन उस growth को पाने के लिए पहले आपको compounding को समझना पड़ेगा थोड़ा patience रखना पड़ेगा तो यह तो हमने बात की choice की और habits की अब हम बात करते हैं peso की अब कई सारा लोग यहाँ पर यह सोचकर बेटे होंगे की invest की वे peso का जो return अच्छा मिलना चाहिए वो return तो हम बोड़े हो जाएंगे तब मिलेगा तो तब उसका क्या काम दिखो इंडिया में से कितने लोग है जो कि 60 की उम्र में है और उन्हें अभी भी घर चलाने के लिए काम करना पड़ता है मैंने तो बलकि 70-80 साल वाले भी देखे हैं पचाश, साट और सातर की उम्र में उनके पास में इतना पैसा भी नहीं होता है कि एक महीने बिना काम किये रह सके अपने future को secure करने के लिए 30 की उम್रे में retire होनी के लिए आपने चाने के लिए लाइफ को खुल कर के जीने के लिए हम जहाँ जाना चाते हैं, वहाँ जाने के लिए, इन सब कामों के लिए इंवेस्टिंग की जाती है, ताकि हमारी जो रिटार्मेंटे हो बिल्कुल सिक्योर हो सगे, उसके में बिल्कुल भी टेंशन ना हूँ, देखो मेरे यह जबी गुनित साल है, और अभी अगर मैं इंव 50% की बड़ोतरी करनी है, और अगर ये 500 रुपे आपने स्टोक मारकेट में डालती है, जहाँ पर अगर आप अच्छे से इंवेस्ट करेंगे, तो आपको लगबग 15% का रिटन तो लगबग मिल जाता है, जो की एवरेज होता है, तो ये 500 रुपे महीना, 65 साल की उम्रे तक कितना हो जाएगा, क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं, अगर हाथ तो वीडियो को पोस्ट करें और कोमेंट करकर जरूर बताएं, और अब मैं आपको बताता हूँ कि वो अमाउंट कितना होगा, वो अमाउंट होगा 4 करोड 70 लाग रुपे, यानि कि अगर आप भी 500 करते हो हर मैने सिर्फ 500 रुपे, तो 65 की उम्रे में वो 4 करोड 70 लाग रुपे हो जाएंगे, और अगर आप 500 ना करके 2,000 रुपे पर मन्त करते हैं, तो वो होंगे 18 करोड 81,25,845 रुपे, और मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ना सिर्फ इंडिया के मार्केट में इ जिया दोस्तों, यहां आपको इंस्टेंट डिपोजिट और इजी विडॉल अवेलेबल होगा, और सबसे मैजदार बात तो यह कि यहां करनसी कनवर्जन के लिए कोई भी कमिशन चार्ज नहीं लगते, करनसी कनवर्जन के लिए वो डेली गूगल रेटी फोलो करते हैं, और तो और वो लोकल बेंट डिपोजिट के लिए भी कुछ भी चार्ज नहीं करते, और अगर आप मार्केट में देखोगे, तो कोई भी यह सा ब्रोकर नहीं है, जो वीकेंड पर भी अवेलेबल रहता हो, लेकिन अलफा एफेक्स आपको निराश नहीं करेगा, आपके लि हिंदी, इंग्लिश और तवीर में अवेलेबल है, जो उनके एक्सपर्ट टेडर्स लेते हैं, और यहाँ पर आप सिर्फ फोरेक्स मार्केट में नहीं, बलकि यूए स्टॉक जैसे एपपल, माइक्रोफ, गूगल में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, वह भी बिलकुल सिंपल स कि हर एक्सपेक्ट में काम आती है, और एलबर्ट आइंस्टाइन नहीं से यूँ ही दुनिया का आट वजूबा नहीं कहा है, तो इसके बारे में आज थोड़ा आराउंट से सोचना, कि आज तक जो हो गया, वो सो हो गया, लेकिन आपकी आने वाली लाइफ में जो होगा, तो इन्वेस्मेंट का भी सोचो, आपकी जो आदते हैं उन पर भी थोड़ा ध्यान लगाओ, और हर दिन आपके पास में जो चोईस होती है, उनमें आप क्या चूस करते हो, उस पर भी थोड़ा ध्यान लगाओ, छोड़ी छोड़ी चीजा कर बहुत बढ़ी हो जाई कि जल्ट नहीं मिले, उस वक्त तो थोड़ा पेशन्स रखना, तो उम्मेद करता हूँ कि आपको सारी बात या अच्छे सून में आज़ी क्यों होगी, अगले वीडियों फिर मिलते हैं तब तक के लिए, जय हिंद, जय भारत!